दोस्तों नमस्कार। दुनिया भर में cricket का आयोजन चलता है और उसको संचालित करने वाली जो संस्था है ICC, वो कोशिश यही करती है कि सारा खेल सुचारू तरीके से चलता रहे और Anti-Corruption यूनिट्स उसने बनाया हुआ है और उसमें कोशिश यही होती है कि मैच फिक्सिंग या स्पॉट फिक्सिंग या इस तरह की घटनाएं या सट्टेबाजी की घटनाओं पर लगाम लगाया जा सके। अब T10 league को ही लीजिए, एमिरेट्स में इसका आयोजन किया जाता है। Emirates cricket Board ने बोर्ड के बिहाफ पर 8 खिलाड़ियों और अधिकारियों पर बोर्ड के Anti-Corruption Code का उल्लंघन करने का आरोप लगा है। ये एक बड़ा आरोप है और इसमें कई भारतीय खिलाड़ी और अधिकारी भी शामिल हैं, ज़्यादातर इसमें अधिकारी हैं और उन पर जो आरोप लगे हैं वो कहीं ना कहीं cricket की जो छवि है उसको दागदार करते हैं। अगर आप किशन कुमार चौधरी को देखें तो उन पर 3 धाराओं के तहत आरोप लगाए गए हैं। पराग सांघवी जो हैं टीम के को-ओनर हैं, उन पर भी 2 धाराओं के तहत जो है आरोप लगाए गए हैं जिस पर मुकदमा चलेगा। 3 धाराओं के तहत अशर जैदी पर आरोप लगे हैं। रिजवान जो है, रिजवान जावेद, वो घरेलू प्लेयर हैं, इन पर 5 बड़े आरोप लगे हैं क्योंकि खिलाड़ी को यदि आप शामिल करते हैं किसी ऐसी संलिप्त घटना में तो खिलाड़ी पर का भविष्य भी चौपट हो सकता है और खेल को साफ सुथरा बनाना ये सबसे बड़ी प्राथमिकता है ICC की। तो इसके अलावा जो एलिया समन हैं और सनी ढिल्लों हैं जो कि सहायक कोच हैं, और इसके अलावा जो है बांग्लादेश के खिलाड़ी नासिर हुसैन को भी इसमें इस सूची में वो शामिल हैं। शादाब अहमद है, टीम मैनेजर हैं और इन पर भी गंभीर आरोप लगे हैं। तो जाहिर सी बात है कि ICC ने अब शिकंजा कस लिया है और उसकी कोशिश होगी कि इन खिलाड़ियों के खिलाफ या इन अधिकारियों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई की जा सके ताकि जो भी लोग सट्टेबाजी की घटना में या मैच फिक्सिंग की घटना में संलिप्त होते हैं, शामिल होते हैं, उनको भी एक सबक मिल सके। आप क्या सोचते हैं, अपनी राय इस बारे में कमेंट सेक्शन में जरूर दें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें। नमस्कार।